नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine news और मैं हूं फराह खान। आज मैं आपको बताऊंगी कौन सी तीन फिल्में रिलीज हुई हैं और कौन सी फिल्म पड़ेगी बाकी दो फिल्मों पर भारी। वैसे तो तीनों फिल्म मज़ेदार हैं, लेकिन एक फिल्म है जो बाकी दो फिल्मों से ज़्यादा चर्चा बटोर रही है। चलिए बता ही देती हूँ।
पहली फिल्म है फैमिली ऑफ ठाकुरगंज, दूसरी फिल्म है झूठा कहीं का और तीसरी फिल्म है डिज्नी स्टूडियो की the lion king. The lion king के सामने स्मॉल बजट की दो फिल्में बड़े पर्दे पर हैं, जिसमें जिमी शेरगिल माही गिल की फिल्म फैमिली ऑफ ठाकुरगंज शामिल है और जिमी शेरगिल की एक और फिल्म झूठा कहीं का भी आज ही के दिन रिलीज हुई है। इसमें ऋषि कपूर, मनोज जोशी और ओमकार कपूर भी अहम रोल में हैं। न्यूयॉर्क में कैंसर का इलाज करा रहे ऋषि कपूर की इस दौरान ये पहली रिलीज है। अब देखना ये होगा कि ये फिल्म ऋषि कपूर के नाम पर कितना फ़ायदा कमाती है।
इन तीन फिल्मों में सबसे ज़्यादा चर्चा बटोर रही है डिज्नी स्टूडियो की the lion king. इसकी खास वजह फिल्म के लिए shahrukh khan और उनके बेटे aryan khan की डबिंग है। The lion king के लीड कैरेक्टर्स मुफासा और सिम्बा के लिए shahrukh khan और aryan khan ने अपनी आवाज़ दी है और इसकी एक और वजह है, वो है इसकी दमदार कहानी। इस फिल्म को अच्छे रिव्यू मिल रहे हैं। ये एक फैमिली मूवी है, खास तौर पर बच्चों के बीच इसको देखने के लिए काफ़ी उत्साह है। अब अगर जिम्मी शेरगिल और माही गिल की फैमिली ऑफ ठाकुरगंज की बात करें तो साहब बीवी और गैंगस्टर की जोड़ी देखने के बाद लोगों में काफ़ी एक्सपेक्टेशंस बढ़ गई थी, लेकिन अफसोस ये फिल्म के रिव्यू निराश करते हैं। चलिए इसकी स्टोरी लाइन भी आपको बता देती हूँ और इसका अंदाज़ा भी आपको दे देती हूँ।
ये कहानी है ठाकुरगंज में रहने वाले दो भाइयों नन्नू जिम्मी शेरगिल और मन्नू नंदी संधू की। पिता की मौत के बाद मां सुप्रिया पाठक और भाई मन्नू की जिम्मेदारी नन्नू को छोटे शहर ठाकुरगंज का बाहुबली उर्फ भैया जी बनने पर मजबूर कर देती है, जबकि छोटा भाई नन्नू पढ़ लिख कर प्रोफेसर बन जाता है और सच्चाई का रास्ता अख्तियार करता है। दोनों भाइयों की विचारधारा और जीवन शैली के टकराव के बीच नन्नू की मां और पत्नी शरबती माही गिल रंगबाजी में नन्नू का साथ देती हैं।
एक झूठ को छुपाने के लिए सौ झूठ बोलने पड़ते हैं। ये झूठ कितनी मुसीबत और कंफ्यूजन पैदा करता है। आप सोच रहे होंगे ऐसा मैं क्यों कह रही हूँ। यही स्टोरी है झूठा कहीं की। इस फिल्म में हीरो अपने प्यार को पाने के लिए अपने अनाथ होने का झूठा जाल रचते हैं और फिर उस जाल में फंसते चले जाते हैं। इस स्टोरी लाइन पर हाल ही में फंसते फंसाते नाम की एक और फिल्म भी आई थी। अब आपको क्या लग रहा है कि मैं सारी फिल्म आपको बता दूंगी? अगर मैं आपको ये सब बता दूंगी तो आप क्या जाकर देखेंगे? आज के लिए बस इतना ही। बने रहिए next nine news के साथ।